हेलो दोस्तों, हर हर Mahadev, welcome back to my channel and welcome to my another video. दोस्तों, आज की यह वीडियो बहुत ही खास और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है उन भक्तों के लिए जो पहली बार अपनी केदारनाथ धाम की यात्रा प्लान कर रहे हैं इस साल 2024 में। क्योंकि अभी तक मैंने आपको वो सारी वीडियोस दिखाई हैं जिनमें आपको जानकारी मिली है चार धाम से रिलेटेड, लेकिन आज की यह वीडियो कुछ अलग होने वाली है क्योंकि जो लोग पहली बार केदारनाथ धाम जाते हैं उनको बहुत सारी कंफ्यूजन होती है कि हम केदारनाथ जाएंगे तो अपने साथ क्या क्या ले जाए, बैग पैक कैसे करना है और ऐसी कोई इंपॉर्टेंट चीज ना रह जाए जिससे आपको ट्रैक करने में बहुत ज़्यादा परेशानी हो। और इसमें मैं सारा आपको एक्सपीरियंस अपना शेयर करूंगी जो मैंने केदारनाथ धाम में अपने ट्रैकिंग के दौरान फील किया है। और मुझे सच में बहुत ज़्यादा परेशानी हुई थी क्योंकि मैं बिना तैयारी के केदारनाथ धाम कर आई थी। तो उसी के आधार पर मैं आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ, तो बने रहिएगा, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, वो भी बिना स्किप करे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले नंबर पे आता है आपका रजिस्ट्रेशन। आपको सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन करा लेना है चार धाम का और उसका पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है। चाहे तो आप इसका प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। अगर अगर ऐसा हो जाए कि वहाँ पे नेटवर्क ना हो तो आप इसका एक प्रिंट आउट भी जरूर से रख लें। वैसे तो वहाँ पे सोनप्रयाग में तो नेटवर्क रहता ही है, तो आप उसका पीडीएफ भी डाउनलोड करके रख सकते हैं, तो उससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। नंबर दो पर है दोस्तों गर्म कपड़े। आपको अपने साथ गर्म कपड़े जरूर रखने हैं। जब भी आप चार धाम की यात्रा करें या किसी भी धाम की यात्रा करें तो आपको अपने साथ गर्म कपड़े जरूर रखने हैं क्योंकि यहाँ पर आपको ठंड जरूर मिलेगी। दिन में आपको हो सकता है कि गर्मी लगे, लेकिन जैसे ही वहाँ पे थोड़ा सा भी दिन ढलता है तो एकदम से ठंड आपको फील होने लगेगी, इसलिए अपने साथ गर्म कपड़े रखना ना भूलें। बात आती है कि गर्म कपड़े में आपको क्या-क्या रखना है, तो आपको रखना है जैकेट, ग्लव्स, कैप्स, सॉक्स, ये सारी चीज़ें आपको रख लेनी है। और जैकेट आपको रखनी है दोस्तों माइनस टेम्परेचर की, क्योंकि वहाँ पे रात में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर गिर जाता है, इसलिए आपको माइनस में चलने वाली जैकेट जरूर से रख लेनी है। बात आती है दोस्तों कि गर्म कपड़े किस ब्रांड के रखें, तो आप डीकैथलॉन के कपड़े रख सकते हैं, वो सबसे ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो वहाँ पे आपको मिल जाती है माइनस टेम्परेचर में चलने वाली जैकेट्स, ग्लव्स, कैप्स, सॉक्स, ये सारी चीजें आपको डीकैथलॉन से जरूर से खरीद लेनी है, या फिर जो भी आपकी फेवरेट ब्रांड है उससे आप कपड़े ले सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों ट्रैकिंग शूज की। यहाँ पर आपको ट्रैकिंग शूज कुछ भी लेकर नहीं चले जाना है, या फिर जो आप डेली वियर में पहनते हैं वो तो बिल्कुल भी लेके मत जाना, क्योंकि केदारनाथ की जो ट्रैकिंग है दोस्तों वो 20 से 22 किलोमीटर की होती है। इसमें आपको ट्रैक करने के लिए अच्छे शूज होना बहुत ज्यादा जरूरी है। जब आप ट्रैक करते हो तब तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन जब आप ट्रैक उतरते हो तब आपका सारा प्रेशर आपके पैरों पर ही होता है, तब आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है अगर आप नॉर्मल स्पोर्ट्स शूज़ लेकर जाते हैं तो। मेरे साथ भी यही हुआ था, मैं नॉर्मल शूज़ लेके पहनकर चली गई थी और जब मैंने ट्रैक उतरा तब मेरे पैरों में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी, मेरे आगे के नाखूनों में तक में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी।
और आपको अपने पैरों के नाखून भी ज़रूर से काट लेने हैं, वो आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर सकते हैं। और बात करें बॉटम वियर की, तो आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ट्रैक पैंट्स ही लेकर जानी चाहिए। जीन्स वहाँ बिल्कुल भी मत लेकर जाना, क्योंकि जो ये ट्रैक है वो आपको बहुत ज़्यादा थका देने वाला है। इसलिए आप कोशिश करें कि ट्रैक पैंट्स ही लेकर जाएं या फिर लोअर लेकर जाएं। जीन्स का वहां पर आपको बहुत ज़्यादा परेशानी कर सकती है। और बात करें बैग की, तो यहाँ पर आपको दो बैग लेकर जाने चाहिए। एक बड़ा बैग जिसमें आपका सारा सामान होगा और एक छोटा, वो इसलिए कि जिस दिन आप सोनप्रयाग से लेकर केदारनाथ का ट्रैक करेंगे तो आपको एक छोटा बैग जरूर चाहिए होगा जिसमें आप अपना पर्सनल सामान लेकर जाएंगे धाम तक। सारा सामान आप नहीं लेकर जा सकते, आपको अपना जो ज़्यादा सामान होता है वो सोनप्रयाग में जो लोकर होते हैं, क्लॉक रूम, उनमें रखना होता है और जो आपका जरूरी सामान होता है वो आप लेकर जाते हैं इस स्मॉल बैग में केदारनाथ धाम तक। इस बैग में आपको वो सारा सामान रखना है जो आपका ट्रैक करने में ईजी रहे। जैसे कि आपको रखना है सबसे जरूरी कैश। कैश आपको इसलिए रखना है क्योंकि केदारनाथ में बिल्कुल भी नेटवर्क नहीं होते, तो वहाँ पे आपका गूगल पे या यूपीआई नहीं चलेगा, इसलिए आपको कैश ज़रूर से रख लेना है। चॉकलेट आप रख सकते हैं ताकि आपकी एनर्जी बनी रहे। ड्राई फ्रूट्स भी ज़रूर रखें, स्लीपर्स रखें, कैप रखें और ट्रैकिंग स्टिक भी रख सकते हैं अगर आपके पास मेटल की है तो, नहीं तो आपको वहाँ पर भी वुडन की मिल जाती है। यह आपको ट्रैक करने में बहुत ज़्यादा आसानी प्रदान करेगी। दूसरा, सनस्क्रीन भी आपको ज़रूर से रखना है, रेन कोट रखना है, अम्ब्रेला रखना है, क्योंकि वहाँ पर कभी भी एकदम वेदर चेंज हो जाता है और बारिश कभी भी हो जाती है। और दूसरा, आप जो ये बैग लेकर जाएं वो भी वाटरप्रूफ होना ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर आपको कभी भी बारिश मिल सकती है। अगर आपका बैग वाटरप्रूफ नहीं है तो आप रेन कवर भी रख सकते हैं जो बैग के अलग से मिल जाते हैं, तो आप वो जरूर लेकर चलें। रेन कोट दोस्तों आपको वहां पर भी मिल जाता है, लेकिन वो पॉलीथीन के बने होते हैं, तो ये आपको उतना ज़्यादा कवरेज नहीं दे पाते जो आपके अच्छे रेनकोट दे पाते हैं, तो इनको तो आप बिल्कुल ही ना खरीदें। अगर आप लेकर नहीं गए हैं तब आप इसको ले सकते हैं, लेकिन ये भी बिल्कुल बेकार ही होते हैं, इनमें पानी हर जगह से चला ही जाता है। और इनका मैं प्राइस बताऊँ तो टू फिफ्टी का आपको ये मिलता है वहाँ पर, इसलिए कोशिश करें कि आप अपना रेनकोट लेकर जाएं। सबसे ज़्यादा जो लोग सोचते हैं वो मेडिसिन के बारे में सोचते हैं कि वहाँ पे किस मेडिसिन की ज़्यादा ज़रूरत पड़ सकती है। तो कुछ जो ज़्यादा एसेंशियल हैं उनकी मैं आपको बता देती हूँ, जैसे कि पेन किलर हो गया, फीवर की आप रख सकते हैं मेडिसिन, कोल्ड की रख सकते हैं, कफ सिरप रख सकते हैं, इन्हेलर रखें, डिस्प्रिन रखें, मूव स्प्रे, नी कैप और कपूर उनके लिए जिनको सांस की प्रॉब्लम है वो ज़रूर से अपने साथ कपूर रखें, या फिर आप ऑक्सीजन कैन भी लेकर जा सकते हैं। इलेक्ट्रोल इसलिए रखें ताकि अगर आपको डिहाइड्रेशन हो तो आप इलेक्ट्रॉल पी सकें। ये सारी चीज़ें हो सकता है वहाँ पे मिल जाएं, और अगर मिलेंगी तो वो इतनी ज़्यादा कॉस्टली होंगी कि आप उनको अफोर्ड करने में आपका बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा खर्चा होगा, क्योंकि वहाँ पे सारी चीज़ें डबल रेट पर होती हैं। और बात करें इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की, तो आपको ज़रूर से अपने साथ रखना है पावर बैंक और आपको रखना है एक्सटेंशन बोर्ड, क्योंकि ये आपको इसलिए रखना है क्योंकि हर जगह आपको सफिशिएंट चार्जेबल पोर्टल नहीं मिलेंगे, इसीलिए आप अपने साथ ये ज़रूर रखें।
अगर आप ग्रुप में मेंबर्स ज़्यादा हैं तो आपको इतने ज़्यादा चार्जेबल पॉइंट नहीं मिलते हैं, तो एक्सटेंशन बोर्ड अगर आपके पास होगा तो उसमें आपको ज़्यादा सॉकेट मिल जाते हैं चार्ज करने के लिए। पावर बैंक इसलिए क्योंकि रास्ता 20 से 22 किलोमीटर का है, तो पूरे रास्ता आपका हो सकता है फ़ोन की बैटरी ना चले, तो इसलिए आप पावर बैंक भी जरूर रखें। टॉर्च भी आपको रख लेनी चाहिए क्योंकि जब आप ट्रैक उतरते हैं तो तब उस टाइम काफ़ी शाम हो चुकी होती है, तब आप अपना फ्लैश लाइट का भी यूज़ कर सकते हैं फ़ोन की, लेकिन उसमें आपकी बैटरी ज़्यादा खर्च होगी, इसलिए आप अलग से टॉर्च भी रख सकते हैं। क्या होता है कि जब वहाँ पर नाइट हो जाती है तो वहाँ की जो लाइट है वो उतना ज़्यादा रोशनी नहीं दे पाती, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा गड्ढे और पत्थरों वाला पथरीला रास्ता है, तो आपको एक अलग टॉर्च की जरूरत जरूर से पड़ने वाली है। आप यहाँ पे इलेक्ट्रिक केटल भी रख सकते हैं क्योंकि वहाँ का पानी इतना ज़्यादा ठंडा है तो आप एकदम से नहीं पी पाएंगे। अगर आपके पास छोटे बच्चे हैं आपके साथ तो वो भी एकदम से इतना ठंडा पानी नहीं पी पाएंगे, तो आप अपने साथ इलेक्ट्रिक बोतल भी रख सकते हैं और वाटर बोतल ज़रूर रखें। वहाँ पर आप मिनरल वाटर ख़रीदने में पैसे वेस्ट ना करें क्योंकि वहाँ पर इतने ज़्यादा नेचुरल सोर्स होते हैं वाटर के, तो आप उनमें अपना बोतल में पानी स्टोर कर सकते हैं और पूरे रास्ते उसे आप पी सकते हैं। और बात करें इस ट्रैक की कि यह ट्रैक आपको कैसे करना है, तो दोस्तों यह ट्रैक आपको बहुत ही छोटे-छोटे कदम लेके, छोटे-छोटे स्टेप लेकर ही करना चाहिए, क्योंकि यह ट्रैक बहुत ही ज़्यादा लंबा और बहुत ही ज़्यादा स्टीप चढ़ाई वाला होने वाला है, इसलिए आपको इसमें बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करनी है। अगर आपका ये फर्स्ट ट्रैक है तो आपको बहुत ही स्लोली स्लोली करना चाहिए क्योंकि इसमें क्रैम्प आने का बहुत ज़्यादा खतरा रहता है। और अगर आप बिगनर नहीं हैं तब भी आप यह ट्रैक आराम से ही करें और इसमें आपको लगने वाले हैं सात से आठ घंटे जो बिगनर नहीं हैं, और जो बिगनर हैं उनको लग सकते हैं दस घंटे। और यहाँ पर आपको यह ट्रैक करते करते शाम भी हो सकती है। अगर आप शाम की आरती में शामिल होना चाहते हैं तो आपको यह ट्रैक तीन बजे या सुबह के चार बजे शुरू कर देना चाहिए ताकि आप शाम को छह बजे से पहले पहले केदारनाथ धाम तक पहुंच जाएं और तभी आप यह आरती अटेंड कर पाएंगे। अब इस वीडियो में मैंने आपको वो सारी ज़रूरत वाली चीज़ें बता दी हैं। I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको लगता है कि कोई चीज़ छूट गई है तो वो आप खुद से भी रख सकते हैं। मैंने जहाँ तक कोशिश की है आपको सारी चीज़ें कवर की हैं। तो दोस्तों यही था एक केदारनाथ धाम का इसेंशियल चीज़ें जो आपको ज़रूर से बैग में अपने रख के ले जानी चाहिए, उसका वीडियो आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और जो इस साल अपनी केदारनाथ धाम की यात्रा प्लान कर रहे हैं उनके साथ इस वीडियो को जरूर से शेयर कर देना। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में नए ब्लॉग के साथ और किसी नई डेस्टिनेशन पर। अभी के लिए हर हर महादेव, हर हर गंगे।